आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, ये जब इंडस्ट्री में आई तो इनके लुक्स को शर्मिला टैगोर से कंपेयर किया गया, क्योंकि उन्हीं के जैसी दिखती है, आंखें भी वैसी है और गालों पे डिम्पल भी आते हैं। ये इंडस्ट्री में आई, कुछ सीरियल्स में काम किया और आगे फिल्मों में काम करती उससे पहले ही इनकी शादी हो गई। और शादी भी कैसे? नेशनल टेलीविजन पर। लेकिन कुछ ही सालों में नेशनल टेलीविजन पर ही शादी के टूटने की खबरें भी आई। Rahul Mahajan की ये एक्स वाइफ है। बात करेंगे एक्ट्रेस Dimpy Ganguli की। डिम्पी की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब डिम्पी ने अपना पिछला काम, कॉलेज सब कुछ छोड़कर राहुल के साथ बसाया घर? क्यों जिस राहुल के लिए डिम्पी कहती थी कि उसके बिना मैं मर जाऊंगी, उसके साथ डिम्पी का दम घुटने लगा, और कैसे डिम्पी आज बिता रही है अपनी जिंदगी। Dimpy Ganguli का रियल नेम है सुमोश्री गांगुली। उन्हें प्यार से घर पर डिम्पी कहते हैं। डिम्पी के पिता एक एडवोकेट है, वहीं डिम्पी की एक बहन भी है जिसका नाम कोयल है। डिम्पी कोलकाता से है और वहीं से उन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई की। कॉलेज के दौरान डिम्पी ने मॉडलिंग शुरू कर दी थी। इसी दौरान ग्लैड्रेक्स मॉडल हंट का वो हिस्सा बनी और सेलेक्ट भी हो गई और ग्लैड्रेक्स के साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया। उनके साथ ही वो ब्रांड एंडोर्समेंट्स करने लगी। कुछ ही समय में मॉडलिंग की दुनिया में Dimpy Ganguli का अच्छा खासा नाम हो गया और इसी दौरान टीवी इंडस्ट्री से उन्हें ऑफर भी आने लगे। उन्होंने कुछ टीवी सीरियल्स में छोटे-मोटे रोल्स भी किए, जैसे कि तुझ संग प्रीत लगाई सजना और ये रिश्ता क्या कहलाता है। लेकिन उन्हें सबसे बड़ा एक्सपोजर मिला रियलिटी शो राहुल दुल्हनिया ले जाएगा में। आपको बता दें कि एक स्वयंवर वाला जो शो था जिसमें राखी ने भी हिस्सा लिया था, वैसा ही ये शो था जिसमें इस बार Rahul Mahajan थे और बहुत सारी लड़कियां थी। जो लड़कियां हैं वो राहुल को वू करने की कोशिश करती है और बेस्ट लड़की के साथ राहुल एंड में शादी करते हैं। इस शो के एंड में राहुल ने डिम्पी को चुना। पूरी दुनिया के सामने राहुल, जो कि ऑलरेडी वन टाइम डिवोर्सी थे, उन्होंने Dimpy Ganguli को चुना। जहां अक्सर इस शो के बाद लोग जो हैं वो सेपरेट हो जाते हैं कुछ दिन रिलेशनशिप में रहकर, वहीं राहुल ने डिम्पी के साथ अपना रिलेशनशिप कंटिन्यू रखा। दोनों को प्यार हो गया और दोनों ने नेशनल टेलीविजन पर शादी भी कर ली। तब ये भी खबरें आई थी कि डिम्पी वैसे ही राहुल से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और दोनों की कुंडलियाँ भी मिल चुकी थी और डिम्पी ने ये भी कह दिया था कि राहुल के बिना वो क्या ही करेगी। राहुल से शादी के बाद डिम्पी भी बॉलीवुड इंडस्ट्री का एक हिस्सा बन गई। अक्सर पार्टीज और इवेंट्स में नजर आने लगी और शोज भी उन्हें मिलने लग गए। यानी कि अब तक जो डिम्पी एक स्ट्रगलिंग मॉडल थी, ग्लैड्रेक्स के साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट साइन था, वो अब Rahul Mahajan के थ्रू बॉलीवुड इंडस्ट्री का हिस्सा बन गई थी। हालांकि उन्होंने ग्लैड्रेक्स कॉन्ट्रैक्ट को फॉलो नहीं किया, उनके कुछ टर्म्स भी तोड़े। यही कारण है कि तब ग्लैड्रेक्स की तरफ से मौरीन वाडिया जो है, उन्होंने Dimpy Ganguli पर केस भी कर दिया था। धीरे धीरे Dimpy Ganguli टीवी में रेगुलर आने लगी, वो कई सारे शोज का हिस्सा बनने लगी और उन्हें अच्छा खासा इंडस्ट्री में काम मिल रहा था। इनफैक्ट उन्होंने नच बलिए जैसे रियलिटी शो में भी हिस्सा लिया। लेकिन 2013 में Dimpy Ganguli और राहुल को लेकर एक ऐसी खबर आई जो काफी चौंका देने वाली थी। Dimpy Ganguli ने राहुल और अपने रिलेशन के बारे में सच्चाई बताई और कहा कि कैसे राहुल उन्हें फिजिकली असॉल्ट करता है, उनके साथ मारपीट करता है। Dimpy Ganguli ने मीडिया में आकर अपने चेहरे पे, अपने हाथों पर और अपनी थाइस पर जो मार्क्स थे इंजरीज के, वो भी दिखाए। पूरा चेहरा उनका सूजा हुआ था। एक्चुअली डिम्पी ने बताया कि हुआ क्या। डिम्पी कहती है कि वो सो रही थी, तभी उनके मोबाइल पर एक मैसेज आया और उनका मोबाइल लॉक था। तभी राहुल आए और उन्होंने मोबाइल को अनलॉक करने के लिए कहा। तो डिम्पी ने कहा कि मैं सोना चाहती हूँ, अभी मुझे सोने दो। बस इतनी सी बात पर राहुल को गुस्सा आ गया, जिसके बाद राहुल ने आव देखा ना ताव और डिम्पी को मारना पीटना शुरू कर दिया। जैसे तैसे डिम्पी ने अपने एक फ्रेंड को फ़ोन किया। सुबह चार बजे ही वो राहुल के घर से निकल गई। उन्होंने मीडिया में बताया, उन्होंने अपने पिता को कॉल किया, उनके पिता आए, उसके बाद वो राहुल के घर गई और वहाँ से अपना सामान पैक करके निकल गई। और यही वो टाइम था जब डिम्पी ने कोर्ट में Rahul Mahajan के खिलाफ डोमेस्टिक वायलेंस का केस कर दिया और डिवोर्स फाइल कर दिया। Dimpy Ganguli ने अपनी शिकायत में ये भी कहा कि Rahul Mahajan इस तरह के असॉल्ट तो करते ही थे और कभी अगर वो राहुल की मदर को शिकायत करे तो भी डांटते थे। साथ ही राहुल अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड पायल रोहतगी से भी फिर से रिश्ता जोड़ने की कोशिश कर रहे थे। हालांकि पायल ने उनके इस रिश्ते को एक्सेप्ट नहीं किया था। वहीं Rahul Mahajan का कहना है कि डिम्पी ऐसे ही झूठ बोल रही है और कुछ नहीं हुआ है, सब कुछ नॉर्मल है। डे टू डे रेगुलर जो कपल के बीच fight होती है वैसी ही fight है। इनफैक्ट डिम्पी के पिता के साथ तो मैंने कल रात को ही डिनर किया। कुछ इस तरीके से Rahul Mahajan ने बात को ठंडा करने की तो कोशिश की, लेकिन मीडिया में सब कुछ आ चुका था। Dimpy Ganguli राहुल के खिलाफ बहुत कुछ प्रूफ्स मीडिया में दे चुकी थी और कहीं ना कहीं लग रहा था कि जो इतिहास है वो दोहरा रहा है। Rahul Mahajan पर उनकी बचपन की फ्रेंड श्वेता, जिनके साथ राहुल की पहली शादी हुई थी, उन्होंने भी डोमेस्टिक वायलेंस का ही केस किया था और एक बार फिर से यही केस तो सब समझ ही सकते थे, क्योंकि राहुल का नशे का भी बैकग्राउंड रहा है, ड्रग्स मामले में भी वो पकड़े गए हैं। तो इस तरह की बातें जब राहुल को लेकर मीडिया में आई तो सबने डिम्पी का ही सपोर्ट किया और माना कि डिम्पी जो कह रही है वो सच ही कह रही है। ये वो टाइम था जब से राहुल और डिम्पी अलग रहने लग गए। 2015 फरवरी में दोनों का डिवोर्स हो गया और तब राहुल ने डिम्पी और अपनी एक तस्वीर शेयर करके कहा कि अब हम सिर्फ दोस्त रह गए हैं।
इसी साल नवंबर में डिम्पी ने अपने बचपन के दोस्त रोहित रॉय के साथ शादी कर ली। रोहित को डिम्पी स्कूल टाइम से जानती थी और रोहित ने लाइफ में डिम्पी को कई जगह सपोर्ट किया। इनफैक्ट जो ये डिवोर्स का पूरा टाइम था, इस टाइम रोहित ही डिम्पी के सपोर्ट में रहा। यही कारण है कि डिम्पी को लगा रोहित उनके लिए बिल्कुल सही शख्स है। रोहित से शादी करने के बाद डिम्पी दुबई शिफ्ट हो गई और वहां पर जाकर उन्होंने अपनी फैमिली बसा ली। आज डिम्पी दो बच्चों की मदर है, दुबई में अपनी ज़िंदगी आराम से बिता रही है, फिल्म इंडस्ट्री से दूर है लेकिन खुश है। वहीं अगर बात करें Rahul Mahajan की तो उन्होंने एक और शादी कर ली है। इस बार एक रशियन मॉडल से उन्होंने शादी की है। तो ये है कहानी इंडस्ट्री की उस एक्ट्रेस की जो नई नई मॉडल बनी थी, अपने कॉलेज की पढ़ाई कर ही रही थी कि उनकी शादी एक फेमस पर्सनालिटी से हो जाती है, उनकी दुनिया बदल जाती है। अचानक से जिस लड़की को कोई नहीं जानता था वो बॉलीवुड इंडस्ट्री में उठ रही बैठ रही है, सेलिब्रिटी बन गई है। लेकिन ये किसी बुरे सपने जैसा था और एक दिन में सब कुछ खत्म हुआ और उन्होंने फिर से इंडस्ट्री छोड़ दी। डिम्पी ने राहुल से तभी शादी कर ली थी जब वो कॉलेज की पढ़ाई कर रही थी। इनफैक्ट शादी के बाद डिम्पी अक्सर कोलकाता जाती थी अपने एग्जाम्स देने के लिए। वेल, आपको क्या लगता है, क्या इस इंडस्ट्री में आना, यहाँ के लोगों के बीच अपनी जगह बनाना, अपना रास्ता बनाना हर किसी के बस की बात नहीं है? यहाँ बहुत टिपिकल लोग हैं, या ये इंडस्ट्री आपको इतनी चकाचौंध देती है कि आपकी सोचने की क्षमता ही ख़त्म कर देती है कि मेरे लिए क्या सही है क्या गलत है? क्या लगता है आपको डिम्पी के मामले में कहाँ उनसे गलत हुआ कि उन्हें ये इंडस्ट्री छोड़नी पड़ी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.